हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का thestudyadda में। और देखिए, इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 3 को हम डिस्कस करेंगे। Class 9th science के Chapter 1 से ये क्वेश्चन लिया गया है। तो क्या क्वेश्चन है, सबसे पहले क्वेश्चन को देख लीजिए। A diver is able to cut through the water in a swimming pool, which property of matter does the observation shows. तो सिंपल हम देखें तो कि अगर एक ड्राइवर जो है वो swimming pool में, जब वो ड्राइव ड्राइवर नहीं diver, ठीक है, मैं diver बोल गया हूँ गलती से, diver यानी स्विमर, ठीक है, हम स्विमर कह लेते हैं, चलो उसको समझने में आसान रहेगी। तो जब वो तैर रहा है तो वो पानी को क्यों काट पा रहा है, कैसे काट पा रहा है, ठीक है, अब कोई कन्फ्यूजन नहीं है। उसने डाइव किया, वो पानी को काटते हुए स्विम करते हुए आगे बढ़ गया। तो इसमें क्या होता है कि पार्टिकल्स के मैटर के बीच में स्पेस होता है, जिसे हम इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कहते हैं। क्या कहते हैं? इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। ये आपने सभी ने पढ़ा होगा इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस के बारे में, है ना, कि पार्टिकल्स के बीच में एक स्पेस होता है। सॉलिड, लिक्विड, गैस। सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस कम होता है, लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस उससे थोड़ा ज़्यादा होता है, और गैस के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस और ज़्यादा होता है। तो लिक्विड्स के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है वो प्रॉपर होता है कि उसके उसमें से स्विम किया जा सके। सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में इतना गैप नहीं होता, है ना। तो यही प्रॉपर्टी यहाँ पर अप्लाई होती है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। कौन सी property? The matter of particles of matter has intermolecular space. Important बात है, particles of matter has intermolecular space. That's why a diver is able to cut through the water in a swimming pool. तो इस आंसर को आप इस तरह से फ्रेम करके लिख सकते हैं कि देखिए यहाँ पर कि the ability of a diver to cut through the water in a swimming pool shows that the particles of matter have intermolecular space. ठीक है, तो intermolecular space in liquid are fair enough to let the diver pass through it. तो स्विमर इसके थ्रू तैर पाता है क्योंकि उसके बीच में इनफ इंटरमोलिकुलर स्पेस होता है। क्लियर है? तो ये आंसर आप लिख लेंगे, समझ लेंगे और समझ गए होंगे। ठीक है, समझ गए तो कमेंट करिए सर क्लियर हो गया। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.